Hello and welcome to the UPSC Analyzer. Today we will discuss newspaper analysis dated 10th of April 2023. First news है interim tiger report signals bigger gain some warnings. अभी ये जो डेटा रिलीज़ किया गया है ये इंटरिम डेटा है। जब फाइनल डेटा रिलीज़ होगा तो उसको तो हम डिस्कस करेंगे ही, क्योंकि newspaper उसको कवर करेगा। तो अभी इंटरिम डेटा जो है उसमें हम एक दो पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हो सकता है वो ये हो सकता है कि एस ई सी आर किससे एसोसिएटेड है। The fifth cycle of tiger census and evaluation of tiger reserves in India released by Prime Minister Narendra Modi on Sunday has estimated कि जो number of big cats country में है ये 3167 हो सकते हैं 2022 के डेटा के अकॉर्डिंग, ठीक है। Once the final estimates are available, the gain in tiger numbers is likely to be significantly higher than the margin of 200, which the interim figure of 3,167 has compared with 2,967 reported in 2018. और यहाँ पर किसका यूज़ किया गया है कैप्चर रिकैप्चर के लिए, तो उसके लिए यहाँ पर यूज़ किया गया है एस ई सी आर का, specially explicit capture recapture. I remember एक क्वेश्चन आया था प्रीलिम्स में कि एम स्ट्राइप्स किससे एसोसिएटेड है, तो ऐसे ही क्वेश्चन आ सकते हैं कि एस ई सी आर किससे एसोसिएटेड है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एस ई सी आर यहाँ पर किससे एसोसिएटेड है। In the present cycle, 3080 unique tigers have been identified from the camera trapped photos, लेकिन अभी तक एस ई सी आर एनालिसिस नहीं हो पाई है। जब एस ई सी आर एनालिसिस हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर फाइनल डेटा को रिलीज कर दिया जाएगा। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इनॉग्रेट किया है इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस। अगर आपको याद हो तो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि इंडिया यहाँ पर लॉन्च करने की सोच रहा है इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस को। The first of its kind in the country organised to mark 50 years of Project Tiger. और ये जो यहाँ पर इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस है इसमें कौन से मेंबर कंट्रीज होंगे, तो बेसिकली जो भी यहाँ पर टाइगर रेंज कंट्रीज हैं, जो भी यहाँ पर बिग कैट रेंज कंट्रीज हैं। तो 7 मेजर बिग कैट्स हैं दुनिया में, इंडिया में 2 नहीं मिलते हैं, बाकी 5 इंडिया में मिलते हैं। कौन से 2 नहीं मिलते हैं, तो पूमा एंड जैगवार ये इंडिया में नहीं मिलते हैं। ये कौन से हैं 7 मेजर, तो tigers, lions, leopards, snow leopards, pumas, jaguars and cheetahs. तो बाकी सब मिलते हैं, इंडिया में 2 नहीं मिलते हैं, आपको ये याद रखना है। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में वाइल्ड लाइफ डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है। सिर्फ हमारे पास 2.4% of the global land area है, लेकिन उसके बाद हमारे पास 8% दुनिया की वाइल्ड लाइफ डाइवर्सिटी है। India is the largest tiger range country in the world with nearly 30,000 elephants. हमारे पास लार्जेस्ट एशियाटिक एलिफेंट रेंज भी है। फिर ये बताया गया है कि कहाँ पर टाइगर्स बढ़े हैं, कहाँ पर टाइगर्स कम हुए होंगे, लेकिन इसके लिए हम डेटा डिस्कस करेंगे जो फाइनल रिपोर्ट आएगी। इंटरिम रिपोर्ट का डेटा डिस्कस करने का कोई मीनिंग नहीं है।
जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि फोटोग्राफ जो कि 2022 में कैप्चर हुई, अगर हम 2018 में जो एस्टिमेट किया गया था तो Shivalik hills and Gangetic plains तो 646, लेकिन 804 यहाँ पर फोटोग्राफ किए गए हैं। तो ये यहाँ पर नंबर बताया गया है, मुझे ये नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लगता है। जैसे कि अगर आप वेस्टर्न घाट्स में देखो तो यहाँ पर कम हुआ है, नॉर्थ ईस्ट में भी यहाँ पर कम हुआ है। तो ये यहाँ पर कुछ वार्निंग के सिग्नल्स है, लेकिन एक बार फाइनल रिपोर्ट रिलीज हो जाने देते हैं, उसके बाद हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जो भी है। अभी आपको सिर्फ यहाँ पर एस सी सी आर याद रखना है। नेक्स्ट है armed forces form panel to examine disability pension. अब यहाँ पर कुछ पर्सनल्स रिटायर होते हैं डिसेबिलिटी के साथ। डिसेबिलिटी के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, वॉर वुंडेड भी हो सकती है डिसेबिलिटी, या कभी-कभी यहाँ पर लाइफस्टाइल की वजह से भी डिसेबिलिटी हो सकती है। ठीक है, ज़्यादा ऑल्टीट्यूड पर काम करने की वजह से यहाँ पर पार्शियल हियरिंग लॉस हो जाता है। तो ये सारे रीजंस भी हो सकते हैं डिसेबिलिटी के। अब यहाँ पर डिसेबिलिटी कितनी है उस बेसिस पर थोड़ी पेंशन यहाँ पर ज़्यादा मिलती है। ठीक है, अब यहाँ पर यह भी देखा जाएगा कि डिसेबिलिटी यहाँ पर रीजंस हो क्या रहे हैं, क्या यहाँ पर लाइफ स्टाइल जो है ये डिसेबिलिटी का रीज़न है, या तो यहाँ पर वॉर की वजह से कुछ कैजुअलिटीज़ हो गई हैं, ये यहाँ पर डिसेबिलिटी का रीज़न है, ये सब कुछ यहाँ पर देखा जाएगा। उसके लिए एक यहाँ पर पैनल बना दिया गया है। तो इंडियन आर्म्ड फोर्सेज ने यहाँ पर एक इंटर सर्विसेज पैनल बनाया है to examine different aspects of disability pension to their personnel. मुझे नहीं लगता ये प-, ये पैनल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप यहाँ पर पैनल का नाम नहीं भी पता हो तो चलेगा। क्या पता होना चाहिए, one rank one pension and one rank one pension को हम डिस्कस भी कर चुके हैं, इसके लिए कौन सी कमेटी बनी थी ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो disability pension pay out is just around rupees four thousand crore, but the auditors observation that up to forty percent of total officers retire with disabilities has raised many an eyebrow. कितने सारे ऑफिसर्स यहाँ पर डिसेबिलिटीज़ के साथ कैसे रिटायर हो रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पर देखा जाएगा कि क्या इसका रीज़न है, लाइफ स्टाइल डिजीजेज इसका रीज़न है, और क्या यहाँ पर करेक्टिव एक्शन लेने की ज़रूरत है। It recommended that the Defense Ministry must maintain the complete database of pensioners to carry out analysis on the main reasons of disability. क्या यहाँ पर लाइफस्टाइल डिजीज है, क्या इसका रीज़न है, उसके लिए ये सब देखेगा। Government official said the stress जो कि यहाँ पर इन्वॉल्व होता है जब आप इतने ज़्यादा डिफिकल्ट फील्ड्स में काम करते हो, या तो आप हाई ऑल्टीट्यूड में काम करते हो, या तो इंसर्जेंसी प्रोन एरियाज में काम करते हो, left armed forces personnel with injuries leading to major and minor disabilities, और जिसकी वजह से यहाँ पर लाइफस्टाइल डिजीजेस भी एग्रेवेट हो जाती हैं। Personnel also claims pensions for disabilities अगर पार्शियल हियरिंग लॉस हो जाता है या तो लोअर बैक एक हो जाता है। इन 2019 सीबीडीटी ने ये कहा था कि जो यहाँ पर डिसेबिलिटी पेंशन मिलेगी इसको टैक्स से एग्जेम्प्ट किया जा रहा है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, डिसेबिलिटी पेंशन को यहाँ पर टैक्स से एग्जेम्प्ट किया जा रहा है, लेकिन ये कहा गया था कि जो टैक्स एग्जेम्पशन दिया जाएगा ये उन्हीं को दिया जाएगा who had been invalidated from service, ना कि ये किसी और वजह से रिटायर हुए हैं। फिर ये केस यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में जाता है और सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि यहाँ पर स्टेटस को मेंटेन करने की ज़रूरत है, कि जैसा है वैसा ही रहने दो, कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ये कहता है अपने वर्डिक्ट में कि स्टेटस को को मेंटेन करने की ज़रूरत है। This was challenged in the Supreme Court, which in an order dated August 30, 2019 directed all parties to maintain status quo on the matter. और यहाँ पर ओ आर ओ पी की बात की गई, one rank one pension, and ये डिफेंस पर्सनल के लिए है वन रैंक वन पेंशन। अगर आपको नहीं पता है तो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे। नेक्स्ट है why Amul can't beat Nandini Karnataka's rupees twelve hundred crore incentive to farmers. अभी न्यूज़ में बहुत ज़्यादा आएगा तो आपको ये लग सकता है इंपॉर्टेंट है, तो एक बार मैं बस आपको बता दे रही हूँ कि ये है क्या। तो जो अमूल है ये कर्नाटका में एंटर हो रहा है और अमूल कर्नाटका में एंटर हो रहा है, उसकी वजह से यहाँ पर हो सकता है कि नंदिनी को ऐसा लग रहा हो कि ये हमारे लिए एक कॉम्पिटिटर बन सकता है, लेकिन इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि एक्चुअली यहाँ पर जो अमूल है ये नंदिनी का कॉम्पिटिटर कभी बन ही नहीं सकता, क्योंकि जो नंदिनी है इसको यहाँ पर सरकार से इंसेंटिव मिलता है। तो यहाँ पर प्राइस बताए गए हैं कि अगर हम अमूल मिल्क का प्राइस लें तो थर्टी नाइन रुपीज़ ये जो है नंदिनी के मिल्क का प्राइस है, लेकिन अमूल के मिल्क का प्राइस इससे बहुत ज़्यादा है, फिफ्टी फोर पर लीटर प्राइस है फॉर अमूल टोन्ड मिल्क, लेकिन यहाँ पर नंदिनी के लिए थर्टी नाइन है। तो अगर हम प्राइस के बेसिस पर खेलें तो यहाँ पर नंदिनी क्लियर विनर है और जो अमूल है ये इसका कॉम्पिटिटर बिल्कुल भी नहीं बन सकता। तो यहाँ पर नंदिनी को कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पर एक वर्ड का यूज़ किया गया है श्रिंकफ्लेशन। श्रिंकफ्लेशन क्या होता है? तो फॉर एग्जाम्पल जो यहाँ पर साइज़ होता है उसको कम कर दिया जाता है। जैसे कि अगर आपको सौ ग्राम दिया जा रहा था दस रुपये में, तो अभी पैकेट का साइज़ छोटा कर दिया जाएगा, लेकिन वो आपको मिलेगा ही दस रुपये का। जैसे कि अगर अस्सी ग्राम कर दिया गया लेकिन आपको दस रुपये का ही मिल रहा है, तो उसको श्रिंकफ्लेशन बोलते हैं, ठीक है। तो श्रिंकफ्लेशन की बात की गई है। फिर यहाँ पर नंदिनी की मोनोपोली कैसे है? तो नंदिनी की एक्चुअली मोनोपोली ऐसी है कि यहाँ पर जो सरकार है ये इसको इंसेंटिव प्रोवाइड करती है। It has to do with a scheme that was the former chief minister B S Yediyurappa's baby. In September 2008 BJP government ने स्टार्ट किया था दो रुपये इंसेंटिव देना to farmer supplying milk to the K M F affiliated district. बाद में इसको इंक्रीज करके पाँच रुपये कर दिया गया, उसके बाद छः रुपये कर दिया गया। तो सरकार यहाँ पर इंसेंटिव प्रोवाइड कर रही है जो कि यहाँ पर सरकार को कॉस्ट करता है बारह सौ करोड़ रुपये, ठीक है। अब ये बार बार न्यूज़ में आएगा तो एक बार हमने कवर कर ही लिया। आगे हम चलते हैं, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। PM Narendra Modi with Boman and Beli, ये क्यों इंपॉर्टेंट है? तो हमने डिस्कस किया था कटुनायक्कन ट्राइब। अगर नहीं पता है तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, बार बार सेम चीज़ें डिस्कस करने का टाइम भी नहीं होता, तो आपको खुद से देखना है कटुनायक्कन ट्राइब के बारे में। एंड मुदुमलाई टाइगर रिजर्व, ये भी हमने डिस्कस किया था, ये क्यों इंपॉर्टेंट हो गया था? तो बेसिकली एक डॉक्यूमेंट्री है द एलिफेंट विस्परर्स, जो कि इसी टाइगर रिजर्व में शूट की गई है एंड जो यहाँ पर लोग दिखाए गए हैं ये इसी ट्राइब को बिलोंग करते हैं, कटुनायक्कन ट्राइब। तो ये आपको याद रखना है। और एक और ट्राइब के बारे में आपको याद रखना है जो कि है इरूला ट्राइब। इरूला ट्राइब यहाँ पर स्नेक कैच करने में बहुत ज़्यादा माहिर होते हैं एंड इनको अभी पद्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया था, तो आपको यहाँ पर इरूला ट्राइब के बारे में भी पता होना चाहिए, ठीक है। Periyar tiger reserve gets top rank in management review none poor. Periyar tiger reserve सबसे पहले कहाँ पर है? तो ये है केरला में, ठीक है। ये बेस्ट मेंटेन्ड टाइगर रिजर्व है कंट्री का, कैसे पता चला? तो यहाँ पर किया गया मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन, और जिससे ये पता चला कि ये यहाँ पर बेस्ट मैनेज्ड टाइगर रिजर्व है। While Periyar reserve has obtained an M E E score of 94.3%। बाकी इसके पीछे कौन से हैं? तो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो कि एमपी में है, बांदीपुर कर्नाटका में है एंड नागरहोल ये भी कर्नाटका में है।
अभी दो का यहाँ पर नहीं हुआ इवैल्यूएशन। अब इन दो का क्यों नहीं हुआ? क्योंकि बाद में बनाए गए थे। एक है रामगढ़ विषधारी, ये कहाँ पर है? तो ये है राजस्थान में, एंड रानीपुर तो रानीपुर तो यूपी में है, ठीक है। रामगढ़ विषधारी तो रामगढ़ विषधारी कहाँ पर है? ये है राजस्थान में, एंड रानीपुर यूपी में है। इनका नहीं हुआ इवैल्यूएशन क्योंकि इनको बाद में डिक्लेयर किया गया था, तो ये न्यूली डिक्लेयर टाइगर रिजर्व्स हैं, तो ये दोनों भी आपको पता होना चाहिए। IUCN's World Commission on Protected Areas provides a framework कि यहाँ पर मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस देखी जाएगी प्रोटेक्टेड एरियाज की, उसके लिए छः क्राइटेरिया होंगे। अभी छः क्राइटेरिया कौन से हैं कि वैल्यूज़ एंड थ्रेट्स कैसे हैं, प्रोग्रेस कैसे हो रही है through planning and allocation of resources as a result of management actions and its impacts, ठीक है। तो यहाँ पर होता है एम ई ई, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो पेरियार टाइगर रिजर्व है केरला का, ये है best maintained of all tiger reserves in the country. आगे हम चलते हैं, यहाँ पर पी वी टी जीज की बात की गई है, particularly vulnerable tribal groups, they are primitive tribal groups जो कि सब क्लासिफिकेशन है शेड्यूल्ड ट्राइब्स का। और पी वी टी जी लिस्ट यहाँ पर क्यों बनाई गई थी कि बेसिकली ये जो यहाँ पर पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं इनका यहाँ पर लिविंग स्टैंडर्ड्स को इम्प्रूव किया जा सके, और ये जो यहाँ पर कम्युनिटी है इनका लो लेवल ऑफ एजुकेशन रहता है, हेल्थ केयर अवेयरनेस नहीं होती है। And according to ministry of tribal affairs 75 P V T Gs आपको मिल जाएंगे अक्रॉस द कंट्री। और ये जो स्टेटमेंट है कि 75 पी वी टी जीज हैं, कितने यूनियन टेरिटरी में है, कितने स्टेट्स में, तो ये क्वेश्चन आ चुका है प्रीलिम्स में। नेक्स्ट है राइट्स ऑफ द ऑपोजिशन, ये हम डिस्कस नहीं करेंगे, ये पॉलिटिकल आर्टिकल आपको खुद देखकर समझ आ रहा होगा। आ न्यू क्लासरूम, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। बेसिकली यहाँ पर आर्ट, साइंस और जो कॉमर्स के बॉर्डर्स हैं उनको रिमूव करने की बात की गई है। अब दूसरी बात यह है कि यहाँ पर टीचर को एम्पावर करने की ज़रूरत है, ऐसा यहाँ पर ऑथर का कहना है। तो एक्सपर्ट पैनल यहाँ पर सेंटर ने अपॉइंट किया और जिसने ये कहा कि स्कूल एजुकेशन सिस्टम को यहाँ पर रीस्ट्रक्चर करने की ज़रूरत है। तो कमेटी ने यहाँ पर प्री ड्राफ्ट रिलीज़ किया है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क का, और उसमें ये कहा गया है कि जो बच्चा है ये परस्यू कर सकता है आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस तीनों के सब्जेक्ट्स एक साथ। फॉर एग्जाम्पल अगर आप साइंस के स्टूडेंट थे तो आप यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ही ले सकते थे, लेकिन अभी आप यहाँ पर हिस्ट्री ले सकते हो, आप यहाँ पर इकॉनमी ले सकते हो। तो ये सब यहाँ पर है कि जो बाउंड्रीज़ हैं इनको कहीं ना कहीं ख़त्म किया जा रहा है। लेकिन दूसरी बात यह है कि आपको स्कूल के सिस्टम में चेंज करना पड़ेगा और आपको हायर एजुकेशन सिस्टम में भी चेंज करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको हायर एजुकेशन सिस्टम में इंजीनियरिंग ही ऑफर की जा रही है तो आपको उसके लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तो होना ही चाहिए। आप ये तो नहीं कर सकते कि आपने यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री के साथ हिस्ट्री ले ली तो, तो आप यहाँ पर इंजीनियरिंग नहीं कर पाओगे। तो ये सब कुछ है। तो ये यहाँ पर ऑथर ने कहा कि हायर एजुकेशन सिस्टम को भी हमें चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी। ऑफिसर राज, ये क्या आर्टिकल है तो इंपॉर्टेंट नहीं है। बेसिकली एक यहाँ पर कॉनमैन था जो कि ये दिखा रहा था कि वो यहाँ पर पीएमओ ऑफिस में काम करता है, लेकिन एक्चुअली वो यहाँ पर पीएमओ ऑफिस में काम नहीं करता था। तो ऑथर का यही कहना है कि जिन लोगों ने भी, जो भी ऑफिशियल्स थे जम्मू एंड कश्मीर में, जिन्होंने कॉनमैन को एक फ्री पास दिया, उन सबको यहाँ पर अकाउंटेबल ठहराने की ज़रूरत है।
नेक्स्ट है ओल्ड अप्रोच न्यू पैक्ट, ये हम डिस्कस करेंगे। इसमें ऑथर ने एक बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है जो कि अभी तक मैंने भी ऑब्जर्व नहीं किया था। ये कौन सा पॉइंट है? तो ये जो एफ टी ए साइन हो रहे हैं, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर मॉरिशस के साथ एफ टी ए साइन किया, इसके अलावा हमने यहाँ पर यू ए ई के साथ एफ टी ए साइन किया, फिर हमने यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के साथ एक इंटरिम एग्रीमेंट साइन किया जिसको एक्टा बोलते हैं। और भी यहाँ पर नेगोशिएशन चल रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल ब्रिटेन के साथ नेगोशिएशन चल रहे हैं, इसके अलावा यूरोपियन यूनियन के साथ नेगोशिएशन चल रहे हैं, कनाडा के साथ नेगोशिएशन चल रहे हैं ई पी टी ए के। अब ये जो एफ टी ए हैं और जो पहले हमने एफ टी ए साइन किए थे, इसमें क्या चेंज है और क्या सिमिलैरिटी है? तो चेंज ये है कि जो भी हम ये एफ टी ए साइन कर रहे हैं इसमें आपको यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट से लेकर रूल्स नहीं मिलेंगे। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेकर आपको इन ये जो एफ टी ए साइन हो रहे हैं उसमें आपको इनको लेकर कोई रूल्स नहीं मिलेंगे। अब हमने यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेकर किसी भी रूल्स को इंक्लूड नहीं किया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम ये चाहते हैं कि हमारे डोमेस्टिक लॉज के अकॉर्डिंग यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट गाइड हो। जैसे कि आपने देखा होगा कि हमने यहाँ पर किसी कंट्री के साथ अगर एफ टी ए साइन किया है और उसमें यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेकर भी कोई प्रोविजन है, तो ये जो इशू है ये इंटरनेशनलाइज हो जाता था और यहाँ पर इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल में चला जाता था। हम ये बिल्कुल नहीं चाहते थे, जिसकी वजह से अब जो हम यहाँ पर एफ टी ए साइन कर रहे हैं उसमें हम इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट लॉ को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। तो India is decoupling international trade law from international investment law. तो F T S with Mauritius, U A E and Australia, इसमें आपको इंटरनेशनल रूल्स ऑन ट्रेड तो मिलेगा लेकिन फॉरेन इन्वेस्टमेंट के रूल्स आपको इसमें नहीं मिलेंगे। But rules on foreign investment protection are missing. The absence of investment protection in these F Ts is even more striking, क्योंकि इससे पहले जो भी हमारी बाईलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी थी हमने उनको यूनिलेटरली टर्मिनेट कर दिया है। इसका रीज़न ये है कि हम ये चाहते हैं कि जो भी यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो ये हमारे डोमेस्टिक रूल्स के बेसिस पर गाइड हो। अब ऐसा करने वाले हम पहले कंट्री नहीं है, साउथ अफ्रीका हमसे पहले ऐसा कर चुका है, लेकिन साउथ अफ्रीका ने उसके बाद एक लॉ लेकर आया फॉरेन इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन इंडिया अभी तक कोई ऐसा स्पेसिफिक लॉ लेकर नहीं आया है। तो ऑथर का ये कहना है कि इंडिया को भी एक स्पेसिफिक लॉ लेकर आना चाहिए अगर हम एफ टी एज में इंक्लूड नहीं कर रहे हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन को। ठीक है, in F T A two point O India is ostensibly following an approach जो कि यहाँ पर बताई थी किसी ने, domestication of I I L, a process where countries develop domestic rules instead of or sometimes in parallel to I I L rules to protect foreign investment. South Africa ने भी ऐसा किया है, हम भी यहाँ पर ऐसा कर रहे हैं, लेकिन साउथ अफ्रीका एक स्पेसिफिक लॉ लेकर आया था जो कि हम नहीं लेकर आए हैं। तो unlike South Africa, India hasn't legislated an exclusive law for the protection of foreign investment. But the message is quite clear, while international trade commitments will be protected under international law, foreign investment को यहाँ पर गार्ड किया जाएगा as per municipal laws. Municipal laws मतलब डोमेस्टिक लॉज, हमारे लॉज के according. While this surely gives India, हमारा ज़्यादा कंट्रोल हो सकेगा फॉरेन इन्वेस्टमेंट के ऊपर, लेकिन क्या ये तरीका सही है, ये एक सोचने का विषय हो सकता है, डिस्कशन का विषय हो सकता है। This is the correct course of action is a moot point. The domestication और delegalization of I I L takes India back to the pre nineteen ninety one era, जब इंडिया यहाँ पर टिमिड हुआ करता था about the international legalization of economic relations, लेकिन अभी यहाँ पर डिफरेंस है। अभी हम चाहते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए।
ठीक है, नेक्स्ट है बिल्डिंग द ब्लू इकोनॉमी। तो बेसिकली यहाँ पर फिशरीज सेक्टर की बात की गई है, इसको बिल्ड करने के लिए क्या किया जा सकता है। तो चाइना ने डीप वाटर फ्लीट बना रखे हैं, हमारे पास डीप वाटर फ्लीट नहीं है तो हमें भी यहाँ पर डीप वाटर फ्लीट बनाने की ज़रूरत है। और दूसरी बात, यहाँ पर एक स्कीम की बात की गई है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, और इसको, इस स्कीम को कैसे बहुत ज़्यादा अच्छा बनाया जा सकता है। तो इंडिया को यहाँ पर चाइना के साथ सीखने की ज़रूरत है, डीप वाटर फिशिंग फ्लीट में यहाँ पर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, मॉडर्न फिशिंग हार्बर्स यहाँ पर बनाने की ज़रूरत है, और जिसकी वजह से जो हमारा फिशरीज सेक्टर है ये ट्रांसफॉर्म हो सकता है और हमारे नेबर्स के साथ रिलेशंस भी इंप्रूव हो सकते हैं। कौन से नेबर के साथ? तो स्पेशली यहाँ पर श्रीलंका की बात की गई है। The Indo Sri Lankan dispute over fishing rights in the Palk Strait, the water body जो कि सेपरेट करती है तमिलनाडु को from the Jaffna region of Sri Lanka, और ये बेसिकली यहाँ पर एक डिप्लोमेटिक लड़ाई का विषय भी रहता है। The Indo Sri Lankan maritime boundary agreements जो कि 1974 और 1976 में साइन हुए थे, जिसमें ये कहा गया था कि दोनों ही कंट्रीज़ के जो फिशरमैन हैं ये राइट्स इंजॉय करेंगे जैसे कि ट्रेडिशनल इंजॉय करते थे। लेकिन हमने कई बार देखा है कि यहाँ पर जो श्रीलंका की नेवी है ये हमारे फिशरमैन के ऊपर गोलियाँ तक चला देती है अगर ये इनके वाटर्स में चले जाते हैं। तो सिंस मैरीटाइम बाउंड्रीज में कोई फिजिकल डिमार्केशन तो होता नहीं है, the lull in fishing activities, क्योंकि यहाँ पर क्या चल रहा था श्रीलंका में, श्रीलंका में यहाँ पर सिविल वॉर चल रहा था। Since maritime boundaries lack physical demarcation the lull in fishing activities, क्योंकि यहाँ पर सिविल वॉर था। फिर यहाँ पर 2009 में सिविल वॉर खत्म होता है, उसके बाद यहाँ पर जो फिशरमैन होते हैं ये फिशिंग करना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर श्रीलंका की नेवी क्या करती है, तो अगर यहाँ पर थोड़ा सा भी वाटर क्रॉस हो जाता है तो जो श्रीलंका की नेवी है ये बेसिकली यहाँ पर गोलियाँ चला देती है, फेटल शूटिंग्स कर देती है, और जिसकी वजह से हमारे फिशरमैन की जान भी चली जाती है। अब फिश स्टॉक्स तो यहाँ पर ड्विंडल हो रहे हैं, फ्यूल कॉस्ट यहाँ पर लगातार इंक्रीज हो रही है। इंडिया और श्रीलंका के टेंशन्स भी इस फिशिंग के इशू को लेकर तो ज़्यादा ही रहती है। तो fishing communities of both countries ये अक्यूट डिस्ट्रेस में है, but remain confined to the Palk Strait, क्योंकि इनके पास लैक ऑफ फाइनेंसेस हैं। तो अगर इनको आप डीप फ्लीट दे दो तो बेसिकली ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा फिश स्टॉक्स को लेकर आ सकते हैं। लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है कि जो फिशिंग होनी चाहिए सस्टेनेबल होनी चाहिए। चाइना जो यहाँ पर फिशिंग करता है ये एक्चुअली सस्टेनेबल नहीं है। अब चाइना ने क्या किया, तो चाइना एक नेट इंपोर्टर हुआ करता था फूड ग्रेन का। उसके बाद चाइना को रियलाइज़ हुआ कि अगर अपने लोगों को यहाँ पर प्रोटीन देना है और चाइनीज़ डाइट में यहाँ पर प्रोटीन इंक्लूड करना है तो उसके लिए यहाँ पर फिशिंग को प्रमोट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर चाइना जो है ये आज फिशरी सुपर पावर बन चुका है, जो कि ओन करता है world's largest deep water fishing fleet with boats that stay at sea for months और इवन ईयर्स। 2016 में चाइना ने कंज्यूम किया था 38% of the global fish production और ये लगातार इंक्रीज ही हो रहा है। यहाँ तक कि चाइना दूसरे कंट्रीज की एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में भी जाकर यहाँ पर फिशिंग करता है। Interestingly China also uses a part of its fishing fleet as a maritime militia, और जो कि यहाँ पर नेवी और कोस्ट गार्ड को हेल्प करता है। तो इंडिया में भी एनिमल प्रोटीन एक रिच सोर्स हो सकता है, हेल्दीएस्ट ऑप्शन हो सकता है हंगर को मिटिगेट करने के लिए, मैल न्यूट्रिशन को मिटिगेट करने के लिए। सिंस इंडिपेंडेंस जो इंडिया के मरीन फिशरी है इसको डोमिनेट किया गया है बाय द आर्टिसनल एक्टर। अगर हम यहाँ पर आर्टिसनल एक्टर की बात करें, ये जो सेक्टर है इसमें actually poor small scale fishers होते हैं जिनके पास यहाँ पर छोटी छोटी बोट्स होती हैं, इनके पास कोई डीप वाटर फ्लीट्स नहीं है। तो ये यहाँ पर सरकार को प्रोवाइड करने की जरूरत है। सरकार कैसे प्रोवाइड कर सकती है? तो सरकार बेसिकली यहाँ पर इंसेंटिव प्रोवाइड कर सकती है, सब्सिडाइज कर सकती है। तो India's artisanal Fishers deliver only two percent of marine fish to the market while ninety eight percent जो यहाँ पर पकड़ी जाती है पकड़ी जाती है by mechanised and motorised craft. तो ये सब यहाँ पर करने की ज़रूरत है। जो इंडिया है ये रैंक करता है amongst the world's leading sea food exporting nations और हम इससे बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं अगर हमारे पास यहाँ पर डीप वाटर फ्लीट हो। तो ये करने की ज़रूरत है। Since Indian trawlers do not venture into rich fishing grounds, most of the fishing जो यहाँ पर की जाती है कोस्टल वाटर्स में की जाती है और कोस्टल वाटर्स में अगर आप करोगे तो आपको अपने नेबर्स के साथ कॉम्पीट करना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर इंडिया के फिशरमैन को करना पड़ता है। Fishing vessels often drift और अदरवाइज इनटू फॉरेन वाटर्स, और जिसकी वजह से यहाँ पर आपको पता है कि श्रीलंका की नेवी क्या करती है, एक्चुअली यहाँ पर फेटल शूटिंग्स कर देती है। लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना कि illegal, unregulated and unreported fishing नहीं होनी चाहिए। Currently most of India's fisheries exports are at a low level of value addition. तो यहाँ पर जो वैल्यू एडिशन इसको इंक्रीज करने की ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो फ्रोजन फिशेज होते हैं जिनको आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, ये सब यहाँ पर करने की ज़रूरत है। तो ये एक दूसरा ऑथर ने सोल्यूशन बताया है। बाकी यहाँ पर डीप वाटर फ्लीट आपके पास होनी चाहिए, मैकेनाइज्ड फ्लीट होनी चाहिए। इन सितंबर 2020 गवर्नमेंट ने यहाँ पर लॉन्च किया था प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, जो कि यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करती है इंडिया के फिशरीज सेक्टर्स के लिए, और इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है बीस हज़ार करोड़ के लिए आने वाले पाँच सालों में। और बाकी जो इंडिया है ये एक सागर के मैसेज को प्रोपेगेट करता है, सागर का मैसेज। तो बेसिकली जो इंडिया है ये नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनना चाहता है इंडियन ओशन रीजन में, security and growth for all in the region. The tri junction problem, ये हम तीन चार दिन से डिस्कस करें। ये बेसिकली यहाँ पर डोकलाम का इशू है और ये आपको पता होना चाहिए जकरलंग पासमलंग वैली कहाँ पर है, साकतिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, और ये जो चाइना भूटान का डोकलाम को लेकर इशू है उसमें इंडिया कितना इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ये सब आपको पता होना चाहिए। द पॉवर्टी मिस्ट्री नहीं डिस्कस करेंगे, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें एक भी पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं है। जोजिला टनल ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। ये एक हाई माउंटेन पास है जो कि located in the Kargil district of Ladakh. ये जो पास है ये लिंक करता है लेह और श्रीनगर को। इसको mountain pass of the blizzards भी कहते हैं। It remains close during winters क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो जाती है। 2018 में यहाँ पर एक टनल बनाने की सोची गई थी और उस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था जो कि 2026 तक पूरा हो जाएगा। ये जो टनल है ये एशिया का लॉन्गेस्ट होगा एंड बाई डायरेक्शनल टनल है जो कि यहाँ पर ऑल वेदर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा बिटवीन श्रीनगर, कारगिल एंड लेह। तो ये टनल यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। दिसंबर 2026 तक ये पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट है माइफप्रिस्टोन। ये क्या है? तो बेसिकली ये एबॉर्शन की एक ड्रग है। अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि यहाँ पर यूएसए की दो कोर्ट की रूलिंग्स आई, तो एक कोर्ट का ये कहना है कि इस ड्रग को यूज़ कर सकते हैं, दूसरे कोर्ट का ये कहना है इस ड्रग को नहीं यूज़ कर सकते हैं क्योंकि जो एबॉर्शन है इलीगल है। अब एबॉर्शन क्यों इलीगल है? तो रो वर्सेस वेड के जजमेंट को जो यहाँ पर ओवरटर्न किया गया था उसकी वजह से। तो अब रो वर्सेस वेड का जजमेंट हम पहले देख, देख चुके हैं कि यहाँ पर क्यों ओवरटर्न किया गया था।
ठीक है, देखते हैं क्या आर्टिकल लिखा हुआ है। तो माइफेप्रिस्टोन, सबसे पहले ये पता होना चाहिए ये एक अबॉर्शन की ड्रग है, ये कैसे काम करती है। तो mifepristone is a medication that is commonly used for medical abortion. और ये जो प्रोजेस्ट्रॉन होता है ये इसको यहाँ पर ब्लॉक कर देती है। प्रोजेस्ट्रॉन यहाँ पर ज़रूरी होता है for maintaining the lining of the uterus during pregnancy. और जब ये ब्लॉक हो जाता है प्रोजेस्ट्रॉन तो बेसिकली यहाँ पर जो अर्ली प्रेगनेंसी होती है टर्मिनेट हो जाती है। तो सही बात है, ये, ये जो ड्रग है इसकी वजह से यहाँ पर प्राइवेसी भी इंश्योर होगी और यहाँ पर जो इंडिविजुअल वुमेन है उसके पास कंट्रोल भी होगा ओवर द अबॉर्शन प्रोसेस। लेकिन अभी ये कहा जा रहा है कि इस ड्रग का यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर अबॉर्शन इलीगल है और यहाँ पर उस महिला की भी राइट्स हैं, साथ में यहाँ पर जो बेबी है उसके भी राइट्स हैं, तो दोनों के राइट्स की यहाँ पर बात हो जाती है। तो ये सारी बातें यहाँ पर की गई है जो कि आई डोंट थिंक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिया का ज़रूर आपको पता होना चाहिए medical termination of pregnancy act, क्योंकि उसमें यहाँ पर अमेंडमेंट भी किया गया था। तो ओरिजिनल वाला तो नहीं पता हो तब भी चलेगा, लेकिन जो अमेंडमेंट वाला है वो आपको पता होना चाहिए और जो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग आई थी उसको लेकर वो तो ज़रूर पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है in Spain evidence that bronze age humans took psychoactive drugs. अब मुझे नहीं लगता ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें ये कहा गया है कि ब्रॉन्ज एज के दौरान जो लोग थे ये साइको एक्टिव ड्रग्स लिया करते थे। ठीक है, प्रीलिम्स में ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल नहीं आ सकती कि ब्रॉन्ज एज के दौरान यहाँ पर जो लोग थे क्या वो साइको एक्टिव ड्रग्स लेते थे, नहीं लेते थे। यहाँ पर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो कि है मिनोर्का। ये क्या है? तो ये एक लोकेशन है, कहाँ पर है? ये आइलैंड है off the coast of eastern Spain. ठीक है, तो ये याद रखना है। बाकी ये जो यहाँ पर साइको एक्टिव ड्रग्स बनाई जाती थी किससे बनाई जाती थी? तो एट्रोपिन एंड स्कोपोलामिन। ठीक है, और ये कौन से प्लांट्स में मिलते हैं? द नाइट्रेट फैमिली। अभी यहाँ पर प्लांट्स के नाम मेंशन है जो कि आप देख सकते हो कौन से प्लांट्स के नाम मेंशन है। तो ये आइलैंड यहाँ पर ज़रूर इंपॉर्टेंट हो सकता है, वो आपको देखना पड़ेगा। नेक्स्ट है what LIGO India will do. तो लीगो के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। जो लीगो इंडिया फैसिलिटी है ये महाराष्ट्र में बनाई जा रही है। महाराष्ट्र में कहाँ पर? हिंगोली डिस्ट्रिक्ट में। अब ये लीगो क्या करेगा? तो लीगो यहाँ पर ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करेगा। इससे पहले क्या ग्रेविटेशनल वेव्स डिटेक्ट हो चुकी हैं? तो हाँ, इससे पहले ग्रेविटेशनल वेव्स डिटेक्ट हो चुकी हैं जो यूएस में लीगो फैसिलिटी थी। अभी यहाँ पर जो लीगो फैसिलिटी है इंडिया में बनाई जा रही है। ठीक है, अब ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करके कर क्या रहे हैं, इनको क्या पता चल गया ऐसा? ठीक है, तो अभी तक हम ग्रेविटेशन को जिस तरीके से समझते थे एक्चुअली ग्रेविटेशन ये नहीं होता, ग्रेविटेशन यहाँ पर कुछ और होता है। ग्रेविटेशन क्या होता है? तो स्पेस टाइम फैब्रिक में जो रिपल्स क्रिएट होते हैं सेलेस्टियल बॉडीज़ की मूवमेंट की वजह से, ये यहाँ पर ग्रेविटेशन फोर्स का रीज़न है। तो एक्चुअली हम जो ग्रेविटेशन को एक फोर्स समझते हैं एक्चुअली फोर्स नहीं है। तो ये सब हम डिस्कस करेंगे, शायद आपको समझ में ना आए, कोई बात नहीं, आप एक बार खुद से आर्टिकल पढ़ना तो आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि हो सकता है कि अगर आप साइंस के बैकग्राउंड से ना हो तो आपको यहाँ पर special theory of relativity, general theory of relativity ना समझ में आए, कोई बात नहीं, एक बार पढ़कर देखना आ जाएगा समझ में। तो government has given the final ahead to India's laser interferometer gravitational wave observatory. तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि लीगो का काम क्या है। तो लीगो का काम है ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करना। तो project clearing the way for the construction of the country's biggest scientific facility, और इसको कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो इसको बनाया जा रहा है महाराष्ट्र में।
हिंगोली डिस्ट्रिक्ट में बनाया जा रहा है। LIGO is an international network of laboratories that detect the ripples in space time produced. अब आपको ये लग रहा होगा कि ग्रेविटेशन को तो आप किसी और तरीके से समझते थे, ये यहाँ पर ग्रेविटेशन को क्या बता रहा है कि स्पेस टाइम फैब्रिक है जिसमें यहाँ पर रिपल्स क्रिएट हो रहे हैं। तो लीगो इंडिया यहाँ पर लोकेटेड है in Hingoli district of Maharashtra, about 450 kilometre east of Mumbai. अब न्यूटन का लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, ये आपको पता है कि यहाँ पर सर आइजैक न्यूटन ने ग्रेविटेशन का लॉ दिया था। और ग्रेविटेशन का लॉ क्या था कि यहाँ पर एक फोर्स होता है जिसकी वजह से जो ऑब्जेक्ट है फॉल टू द ग्राउंड होता है, और इसी फोर्स की वजह से जो हेवनली बॉडीज़ है ये अपने ऑर्बिट में मूव कर रही है। ठीक है, तो न्यूटन ने ये बताया कि this was due to the fact कि यहाँ पर जो हर सेलेस्टियल बॉडी है ये एक अट्रैक्टिव फोर्स एग्जर्ट करती है on every other body in the universe, जिसकी वजह से यहाँ पर ये लोग अपने ऑर्बिट में घूम रहे हैं। He worked out a mathematical formula और उसके बाद इन्होंने इस अट्रैक्टिव फोर्स की स्ट्रेंथ को बताया कि ये जो अट्रैक्टिव फोर्स इसकी क्या स्ट्रेंथ होगी। और इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इन्होंने ये बताया कि ये जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा to the masses of the two bodies और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा जो कि डिस्टेंस का स्क्वायर है, ठीक है, and inversely proportional to the square of the distance between them. तो ये थ्योरी को सही माना गया, लेकिन इस थ्योरी में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम क्या है वो हम देखेंगे। तो theory suffered from a couple of major deficiencies, one of which जो कि न्यूटन के टाइम में ही समझ आ गई थी, क्योंकि थ्योरी ने एक्सप्लेन नहीं किया कि जो अट्रैक्टिव फोर्स है बिटवीन एनी टू बॉडीज इसका रीज़न क्या है, why should every piece of matter ये दूसरी की तरफ अट्रैक्टेड फील करता है। तो ये इस थियोरी ने एक्सप्लेन नहीं किया। फिर उसके बाद यहाँ पर एल्बर्ट आइंस्टीन अपनी थियोरी देते हैं, special theory of relativity. Special relativity जो कि 1905 में पब्लिश की गई थी, इसमें ये बताया गया था कि कोई भी चीज़ स्पीड ऑफ लाइट से फास्टर नहीं हो सकती है, nothing could travel faster than the speed of the light. लेकिन यहाँ पर जो न्यूटन की ग्रेविटेशनल इक्वेशन है इसमें कहीं भी आपको टाइम नहीं मिलेगा, तो मतलब टाइम एज अ फैक्टर को कंसिडर ही नहीं किया गया था न्यूटन के द्वारा। फिर जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आती है तो आइंस्टीन 1915 में यहाँ पर जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी देते हैं, लेकिन उस, उस समय ये थ्योरी सही है या नहीं इसको प्रूव करने का हमारे पास कोई जरिया नहीं था, क्योंकि इसके लिए आपको ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करना पड़ेगा और उस समय हमारे पास कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट नहीं था जिससे हम ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करें, क्योंकि ये थ्योरी को हम तभी सही मान सकते थे अगर ग्रेविटेशनल वेव्स एग्जिस्ट करती हों। लेकिन 2015 में जब ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट किया जाता है लीगो के द्वारा, laser interferometer gravitational wave observatory, उसके बाद हमें रियलाइज होता है कि ये जो यहाँ पर आइंस्टीन ने जीटीआर दी थी ये पूरी तरीके से सही है, क्योंकि ग्रेविटेशनल वेव्स यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं। अब ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करना इतना मुश्किल क्यों होता है? क्योंकि ग्रेविटेशनल वेव्स जो होती हैं बहुत ज़्यादा वीक होती हैं, तो इसके लिए आपको हाई प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत है, वरना आप इसको डिटेक्ट नहीं कर सकते हो। 10 years later in 1915 Einstein altered our understanding of gravitation with his general theory of relativity. और इससे पहले स्पेशल रिलेटिविटी दे चुके थे जिसमें इन्होंने ये बताया था कि जो स्पेस और टाइम है ये इंडिपेंडेंट एंटिटीज नहीं है but had to be woven together as a space time. और स्पेस टाइम तो मैंने आपको बता दिया कि स्पेस टाइम फैब्रिक में अगर यहाँ पर सेलेस्टियल बॉडीज होती हैं तो उसकी वजह से यहाँ पर रिपल्स क्रिएट होते हैं और रिपल्स जो है उसकी वजह से यहाँ पर ग्रेविटेशनल वेव्स होते हैं।
Instead, space-time interacted with matter, was influenced by it, and in turn itself influenced events. It was just like a soft fabric that responds to a heavy object placed on it and curls around it. Gravitation is just the curvature in space-time. अगर यहाँ पर ज़्यादा मास होगा सेंटर में तो इसकी वजह से यहाँ पर जो कर्वेचर है ये भी ज़्यादा स्टीपर होगा, ज़्यादा बिगर होगा। With this one mind bending idea Einstein was able to explain कि यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स का ओरिजिन क्या है और यहाँ पर जो परपीचुअल नियर सर्कुलर मोशन होता है हेवनली बॉडीज का, इसका रीजन क्या है। General theory also predicted that moving objects would generate gravitational waves in space time, और जैसे यहाँ पर मूविंग बोट एक रिपल्स क्रिएट करती है वैसे ही यहाँ पर रिपल्स क्रिएट होते हैं। अब ये जो रिपल्स हैं स्पेस टाइम में हैं तो gravitational waves have the effect कि ये टेम्परेरी डिफॉर्मेशन भी कर सकते हैं बॉडी में अगर ये इसके साथ कॉन्टैक्ट में आते हैं। Gravity is the weakest of all natural forces, और जिसकी वजह से यहाँ पर ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। उसके लिए यहाँ पर लीगो को बनाया गया laser interferometer gravitational wave observatory, और इसकी एक फैसिलिटी यहाँ पर इंडिया में बनाई जा रही है। The precision of the measurements required to detect gravitational waves is mind boggling. तो ये सब यहाँ पर बताया गया। पहले यहाँ पर टू यूएस बेस्ड लीगो डिटेक्टर्स थे, अभी यहाँ पर इंडिया में एक फैसिलिटी बनाई जा रही है और हो सकता है कि इंडिया में ये जो फैसिलिटी बनाई जा रही है लास्ट हो लीगो की। ब्लैक होल मर्जर्स यहाँ पर स्ट्रॉन्गेस्ट ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करते हैं और इसको ही 2016 में यहाँ पर डिटेक्ट किया गया था। डिटेक्ट तो पहले ही कर लिया गया था, लेकिन यहाँ पर कुछ समय लिया गया इसको वैलिडेट करने के लिए। अब वैलिडेट करने के लिए क्यों समय लिया गया? क्योंकि बेसिकली अगर ट्रक भी मूव कर रहा है ना तो भी ये यहाँ पर फॉल्स रिजल्ट दे सकता है। लेकिन दो जगह यहाँ पर फैसिलिटी है और दोनों ने यहाँ पर ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट किया है, तो दोनों गलत डिटेक्ट करें इसके यहाँ पर नेग्लिजिबल चांसेस हैं, इसीलिए हर जगह फैसिलिटी बनाई जा रही है और पांच फैसिलिटी बना चुके हैं, पांचवी जो है ये इंडिया में ही है। तो LIGO India will be the fifth node of this international network of gravitational wave observatories and possibly ये यहाँ पर लास्ट ही होगी। द चांसेस ऑफ टू ऑब्जर्वेटरीज जो कि डिफरेंट जोग्राफीज में लोकेटेड हैं और ये सेम फॉल्स रीडिंग प्रोड्यूस करें, इसके चांसेस यहाँ पर नेग्लिजिबल हैं, but two detectors are the bare minimum needed. अभी तो यहाँ पर पांच बन चुके हैं। इसके अलावा जो इंडिया है वो कहाँ का इंटरनेशनली कोलैबोरेट कर रहा है, तो लार्ज हैड्रन कोलाइडर, तो ये सर्न का है। सबसे पहले इसने हिग्स बोसॉन पार्टिकल या गॉड पार्टिकल डिटेक्ट किया था, फिर यहाँ पर इसका दूसरा रन होता है, फिर यहाँ पर तीसरा रन होता है। तीसरे रन में यहाँ पर इसने कुछ पेंटाक्वार्क्स डिटेक्ट किए हैं, टेट्राक्वार्क्स डिटेक्ट किए हैं। फिर ईटर, ईटर में क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, तो कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शंस करने की कोशिश करें, जिसको टोकामक कहते हैं, T O K A M A K. अभी ये जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है जब ये एंड हो जाएगा उसके बाद जब नया इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाया जाएगा तो उसमें भी हो सकता है कि इंडिया कोलैबोरेट करे। बाकी इंडिया एक न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी बना रहा है, ये कहाँ पर बना रहा है ये आप बताओगे, और न्यूट्रिनो के सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए, नहीं पता है तो पढ़ लेना न्यूट्रिनोज के बारे में। अभी हम चलते हैं आगे, changes the N C F 2023 draft. तो अब ये ड्राफ्ट है, हम ड्राफ्ट डिस्कस भी कर चुके हैं लेकिन अब फिर से नहीं डिस्कस करेंगे इसको। आगे हम चलते हैं, कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है इकॉनमी पेज पर।
Israel unleashes retaliatory jets on Syria. अब इसराइल और सीरिया का तो चलता रहता है, आपको यहाँ पर गोलन हाइट्स पता होना चाहिए। गोलन हाइट्स यहाँ पर सीरिया का पार्ट था, लेकिन इसराइल ने एनेक्स कर लिया था 1967 में। तो Israel seized the Golan Heights in the 1967 Middle East war and annex the 1200 square kilometre. और ये गोलन हाइट्स कहाँ पर है, इसका क्वेश्चन आ चुका है और इस पर क्वेश्चन इलेवन का भी आया था। तो ये जो एरिया है इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर गुड फ्राइडे एग्रीमेंट की बात की गई, गुड फ्राइडे एग्रीमेंट क्या है, तो इसको 1998 में साइन किया गया था। Largely ended 3 decades of sectarian bloodshed जो कि हमें नॉर्दर्न आयरलैंड में देखने को मिला था। US has sought to protect the peace from the strains, जो कि यहाँ पर ब्रिटेन ने जब एग्जिट किया है यूरोपियन यूनियन से, उसकी वजह से हुआ। अब इसके बाद बहुत सारे एग्रीमेंट न्यूज़ में आ गए थे। एक तो बेलफास्ट एग्रीमेंट किया है, विंडसर फ्रेमवर्क क्या है, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको नहीं पता तो आप देख सकते हो। तो आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया हो। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट कर सकते हो। If you like the video आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड अगर आपको अप्रैल की pdf लेनी है तो कमेंट सेक्शन में सारी details and thank you and have a nice day.